आज करें देखो आज का सेंट्रेसंट का लगा है तीग है करें पर अब पर करें अब हम सॉजूप्शन की का नए कि अगर कि सोल्यूशन की बात करें तो सोल्यूशन को बनानी दिए हमारे पास दो या दो से जाज़े होनी चाहिए कि सबसे पहला इस चीज को हुआ पिस चीज में डाल रहें इसमार में पीकर में हम एक सॉल्यूशन बनाना चाहते हैं इसमें यहां पर कोई चीज पहले से पढ़ेंगी है यह इसका स्टेप लिक्विड है यहां सब कोई भी पार्ट कर दा है चाहे सॉल्यूशन हो चाहे लिक् कि अगर में फोई पी सॉल्यूशन बनाना है तो हमें सबसे पहले एक बड़ी सी चीज दी होगे जो भी हमारे बाद दो तो पॉम्पोनेंट हो जो एक एक मैं इसको चाहा कीजिए निए कि नियुक्व पोजिए इसे इस कि पॉर्म में हो सकता है सब्सक्राइब करें इसके इसके अंदर बाइब यहां से राड़िकल्स इसके अंदर डालें जो दालते हैं और जिसमें डालते हैं इसमें डाला गया है इसे इससे इसके अंसर घुला गया है इसका दूसरा तरीगा प्रचानने का सॉल्यूट फ़र्दम लेस्ट क्वांटिटी में होता है और सॉल्मेंट हमेशा लाज अमांट में होता है एस कंपेर तो सॉल्यूट यह लाज अमांट में होता है कि सॉल्यूट हमेशा सॉल्यूट से जाज अमांट में होता है इस चीज को हम लोग किसी चीज के अंदर मिला रहे हैं और सॉल्वेट हो है इसके इस केस में देखा जाए तो हम लोग सुगर को वाटर में डाब रहे हैं अब भावर्य का सॉल्यूट बन जाएगा और वाटर में सॉल्यूट बन जाएगा और वाटर में इसका अमांट में तो हमेशा जादा होगा सॉल्मेट इस तरह से पता कर सकते हैं इससी को कहते हैं पाइंवे सॉल्यूशन वर ठीए दो कॉम्स विलकी बना हो तो यह बजायगा सॉल्मेट अब सॉल्यूशन कितना गारता है को इस जादा है वही उसका concentration बाता है concentration represents the amount of solute dissolved in a solvent कितना जायता solute डालो कि उतना जायता concentration बढ़ जाया concentration determines the amount of और इस वाइब से दिना है कि यह विए विए सॉल्यूशन में स्वाइब का इस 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 विए उसे और बाड़ा करना चाहते हैं तो जो शॉल्यूशन है उसे और मिलाते चरहे हैं इस बाड़ा स्वाइन सब्सक्राइब कि अगश्यूशन गुद्ध वाटवार नेर शॉल्यूशन लेना है, जो चम्क चिनी डालके पीट हो रांसे घेकर पिठाई बनाते हैं उनका पना सुछल्यूशन बहुत घाल यूशन यही है कर से ट्रेशन कर ददेखे करना पढ़े कि क्या होता है सोलिट विपल्त प्लास। सॉलुट जरूरी नहीं है कि हम सॉलिड को ही लिक्विड में डाप सकता है इन तीनों के कॉंबिनेशन के अलग लग सॉल्यूशन बनते हैं जो अभी तो यह पढ़ने लिक्वाग में सबको एक साथ निसा जाए अभी हमें कंसंट्रेशन टर्म पढ़ना इस चाहिए कि इस चीज को बढ़ाएंगे तो हमारा कंसंट्रेशन बढ़ेगा और इसी कंसंट्रेशन टर्म को मेजर करने के लिए इस पूइन बढ़ा है अभाए हमारे पास अलग अलग मेठ़ट है अलग तरह हुने जो अलग का इसको मेजर कर सकते हैं जैसे हैं अगर आम्में बबस एक लेंद्ध वाली हों इसको बस एक लेंद्ध यह एक क्रिस्टल कॉण्टिटी लेंद्ध दे लेए और इस इसी को इचे महज़ें करते हैं We Go मारे आणे कि आतर मेहारी है इसके इतने सारे टर्म आ रहे हैं इसी तरह हम किसी भी स्वाइचन के कंस्ट्रेशाब को अलग प्रिप्रेजइट कर सकते हैं वहीं देखना है ठीक है अब अलग अलग कारूं है कौन कौन से कर देखो तो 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 पहला हम पढ़ते हैं किसी भी कंसंत्रेशन को देखो ताहले हम पढ़ते हैं परसेंटेज मास भाई मास पर्सेंटेज मास को खर्विस्टी में टबूंग से रिप्रिमेंट रहते हैं कि इसको मिखेते हैं कि पर्षेंटेज डब्लू बाइड डबाइड दिवाइड तो पर्षेंटेज मास बाइड मास क्या बताता है इस अधाने डिजाव इन हंड्रेड ग्राम ऑप सोल्विस्टेज देखना है इसको ऐसे दिखेंगे एक पर्षेंटेज कि डब्लू बाइड व मेंगि यह किसके पराबर होता है यह होता है डब्लू साल्यू स्वैंट की अपूरे ट्रोटल सॉल्यूशन का भी अवी पर्सेंटेज निकाला इसका पांच्या करते हैं कि माटिप्लाइड चाथेंगे अगर पूछे कि कि अकुष्य पर्सेंटेज वाटर सुप्स नोगी हम डाले तो उसको लिकालना है जैसे अगा यह है लीक्विट इसका मास वाई ग्राम है जो सॉल्मेंट था हमारा तो सॉल्मेंट हमारे था था तो यह तो अगर यहां पर अगर इसकी वैल्यू रखने की पूसिस करें है सबस्क्राव ओधना मिन एक्स आए यहां देख लेकिन लिखा हुआ है अब यह बखाया कि सल्यूशन होता क्या सॉल्मेंट क्लस में पूस्ट है सब्सक्रावर क्या सब्सक्राव डिए। निखेंगे यहां क्या लिखेंगे यह तो हमें इससे पता चल जाए कि केतना इमांट कितना ग्राम अफ व्यूक्षन में कि मिला यह इसको राइब कितना अमांट अफ हमें लगा हुआ है कि कभी कभी देखो कि इसमें डाटा लिखता है कि कभी कभी डाटा कुछ इस तरह से देगा कि कोई सॉल्यूसन है इसका परसेंटेज परसेंटेज डाटा लिखा और यह इस तरह से लिखा हुआ तो उसे इस तरह से लिखेंगे ठीक है उपर वाला टम देखो होता क्या है सॉल्यूट का अगर इस तरह से डाटा दें और हमें अगर किसी तरह फॉर्मूले में सॉल्यूशन का मास रखना तो सॉल्यूशन का मास हमीं अगर इस तरह से लिखेंगे तो सॉल्यूशन का मास बताईगी जो पानी है उसका जो उन्हें यहां पर दाला प्लस सॉल्यूशन के बनाबर ठीक है तो यहां पता चाहिए जाए जाए इसी एक्वेक्षन में रेखा जाए जिनाए यहां पर पंटी लिखते हैंगे यहां प्राइट टीकते ही बचा क्या सॉल्यूशन करते ही लिखेंगे तो इसको इस तरह से डाटा यहां करकूलेट कर सकते तो हमसे पढ़ा पर्सेंटेज मास बाई मास क्या कहता है विप्रेजेंटेशन देखो फूप में इस तरह से बहुत बाद दिखेगा तो जैसे इन नुमेरिकल्स में यह डाटा दिखेगा तो रहत हम उसको इस फॉम में करवड करेंगे और उपर वाले का उपर जो नंबर इंट ग्राम आप सोलीट तो परसेंटेज मास में मास हो गा डिकांग किसे डिखाई घर सकती है कि इपीज टिटीट यह इन आपक उसकी टेंसिटीटेशी इन आटिक फॉसका थार कंसेलरेसं कितना है वो हम पर दा करते हैं मास भाई मास निए ठीक है कि इतना लू डॉम कर लो कि यह बात आगी पर्षेंटेज मास भाई मास देखो गर यहां दी एक्जाम्पल देते कुछ जैसे सुगर और वाटर का ही देख लो 30 ग्राम सुगर देखो इसलोग इन वाटर में में तुमने गाम तुमने गाम तुमने गाम और वर यह आगी आगी Dissolve ink water To mix solution Pine Percentage W by W Mass percentage में पता कतना है ठीक है यहाँ देख होगे इस यह question निफॉसका answer कैसे solve पने देखे एक इग्जाम्लों देखे हैं हमें percentage W by W निकालना है तो percentage W by W मतलब percentage mass by mass इसका formula देखे हैं यह रहा है कि अग्वान देखे हैं कि अग्वान देखे हैं कि इसमें वे बड़ी पूर करने हैं कि देखे इतना N1 ग्राम करें यह इसे भी चेक कर सकते हैं कि यो नहीं सब्सक्राइब करेंगा अफ्क सथ ओर STU और W solvent का data दिया हुआ है जो कि 220 ग्राम है लेकिन घ्यान से लिपा हमारे equation में है क्या हम जो formula लगाने चाहते हैं उसमें तो कहीं solvent का term ही नहीं हमें यही तो दो data दिया हुआ एक data यह दिखा हुआ एक data यह दिखा हुआ तो यहां पर इसको change करते हैं को डबुट वस्वाइब को अजिए रहने देंगे और नीचे का करेंगे डबुट solution के दिखेंगे डबुट solution के दिखेंगे डबुट solvant और इसको मतिशन रहे हैं को ताइए को अंड्रेट से ज़बुट सब्सक्राइब करें कि नीचे कितना है कि यहां इसका पर्सेंटेग में आंसर इसका मतलब अगर हम 100 ग्राम इसको लेंगे इसको लेंगे इसको अगर्ण कि यहां आए जो हमेशा मास के तर्फ महीं रहे वह वाल्यूम के तर्फ में प्रो सकता है हमारा जो सॉल्यूशन है वह हमेरी क्वेश्चन में वॉल्यूम के तर्फ में भी इवन हो सकता है तो कंसंट्रेशन को हम लोग वॉल्यूम के तर्फ में भी डाल सकते हैं है इसी कंसेंट्रेशन टर्म को हम लोग वॉल्यूम के भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं अगला प्रूपी हमारा हो सकता है पार्ट टू परसेंटेज मास वाइव वॉल्यूम अरुम मास्ट गीमार को बता थे हैं कर दो यह व्यूमित्ध स्टूंट्स जोना चाहिए और पास लिक्विट फोंप के होना चाहिए अबर हमारा सॉलिट चौर्म में हैं सॉल्विट ले रहे घृत ले रहें तो हमारा कंसंटरेशन कातर हमेगा काहम पाइगी तो इस यह पाइगि 5 पॉर सके मास पआ जो बालम है यह इसका मोंत में इस सब्सक्राइब करता है क्या था था परसेंटर्म क्या है इस बार हमने क्या अजिया था सूगर्ड जो है पहले होजे के मांस वाजे में सूगर्ड को वी इस वाटर को हुप्ट ने ना लेकिए अब और इसका इसका अंसेंट्रेशन आए रहा वो लो कैसे लिखते हैं से हो गया percentage mass by volume तो percentage mass मतलब W से लिखते हैं mass को w से और volume को वी से हमें लिखना है percentage W by V mass by volume अब percentage mass by volume दे की की इसका मतलब साउस मतलब ऊपर वाला चीज जो होता है हमेंसा सॉल्यूट का डाटा लिखते हैं तो हम लेखेंगे डाटा लिखते हैं इसी से डाटा निकाला आशीत तो तो फूर वाले चीज लाटा होती है नीचे वाले हमेसा solution को बताती है तो यह V solution लिखेंगे पहले हम लिखते हैं यहां क्या लिखेंगे कि V solution into 100 तो हम solute का mass लेंगे solution का volume लेंगे और उसको 100 से multiply कर देंगे तो हमें बिल जाएगा percentage mass by volume, mass upon volume का percent निकालना चाहिए कि अगर इसे define करना तो कैसे define करता है कि it is defined as the amount of solute कि डिजॉल्वें है कि अमांट ऑफ सॉल्यूट डिजॉल्व इन है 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 अंडेड एमेल ऑफ सॉल्यूट्स यहां देख द्यां था जो पुल्ची वाद टर्म में इस्तिमाल करेंगे तो हम दोलों का टर्म इस्तिमाल करेंगे करत다 को दो है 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 किसे के तकर अब ब्रह्यां प्रॉब्रंत क्या है कभी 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 कुम्हें नंफी आफ करने की जो तो हमें solution को mass की term में लिखना हैं तो question में तुम्हें इस solution C density देगा तो हम जानते हैं इस density हुआ मास अपन वाल्यूम होती है ए चाहिए है तो मास दिया होगा अगर में करना पड़ेगा कि अगर मास इतम में दिया है तो हम हम अपट गॉलीव सा हुगा करने जोसे में जेटेंड चिपहाएं लिए तो में गुमात देता है डारेक्ट नहीं देगा तो यहां एक तरशाना पड़ेगा तो से तार हम लोग चेंज कर सकेब हैं यह से, देखो नहीं इप 20 gram of sugar dissolved in water to for 250 gram of solution of density 1.5 gram per ml then find find क्या करना है हमे percentage w by यह हमारा question दाते है तो देखो इसके answer में क्या करें हमें हमें percentage w by भी नहीं कहा हुआ है ठीफे data के given है देखो यह कम amount में है तो यह इससे कम amount में sugar है यह हमारे पास क्या हो गया solute होगे तो डब्लू solute दी आगा है यह दिया है 20 gram यह हमारा क्या है सुगर है हमारा का सुगर का data निकल गया डब्लू solute यहां देखो यहां लिखा रहा है कि इसको इतने में dissolve किया है in water to form इतना gram of solution यह मुला जो मांस इतना solution कम आती है solvent करी दिया हुए पूरी का पूरा solution हमारा बंग रहा उसके बाद जैसे यह तही इसका मांस को चौड़का इसका मांस को चौड़का जबी दोनों जो फाइनल वेट हमारे पास आएगा फाइनल वेट हमारे लिखा हुए 250 ग्राम आफ सॉल्यूशन कि मारे पूरा क्या निखा है W solution 250 ग्राम दिखा हुए पूरे whole solution ठीक है इसी को मोल सकते है सुदर water solution पूरे का मांस दिखा हुए पहले वाले case में हमारे का water का मांस इसमें क्या पूरे whole solution का मांस है तीसरे चीज़ा में दी गई है solution of density density of solution दिया है density की D या लोग से दिखाते है D solution density of solution दिखा हुए 1.5 अब अब देखू हमें यह वाला equation लगाना है percentage W by V निकालने के लिए इस equation में देखू volume of solution जहां के लोग तर्व है volume of solution का टर्वा लेकिन हमारे पास यहां पर mass of solution दिया है W solution को volume of solution बदलेंगे तो हम यहां पर volume निकाते volume का formula volume निकालने के लिए mass upon density तो हम लिए volume of solution V solution volume निकालने के mass upon density तो W solution upon density of solution volume of solution तो W solution है किसना यह है 250 divided by 1.5 ठीक है इसे अगर सब्सक्राइब सब्सक्राइब 250 0 1 0 1 0 उपने दो इस इक बन जाएगा इसे 5 पीटे पर से कटेंगे 3 बार में इस कटेंगा 500 बार 500 बार 500 बार 500 upon 3 volume आ गया ml किसमें आ गया 500 upon 3 ml अब हमारा पुलिणा टाटा जो मिनी काना है %W by B %W by B होता है W solute upon B solution into 100 तो W solute हमार मस्कितना है solute तहमास है 20 gram यहाने इसे 20 volume इसना है 500 upon 3 500 यहां आ जागा 3 उपर चला जाए स्कुरें 100 से multiply 20 00 कट गया 5 60 4 2 12 12 12 12 %W by 3 ठीक है यह हमारे पास percentage mass by volume का data और नोट तर्वेश का तीसरा कंसंट्रेशन टर्म में अब कंसंट्रेशन को एक्स्प्रेस करने का तीसरा तरीका हमारे पास अब हो सकता है वॉल्यूम के केस में हमारा सॉल्यूट भी वॉल्यूम के केस में हो और सॉल्वेंट भी वॉल्यूम के केस में हो जिसमें घोलते हैं उसको कहते हैं सॉल्वेंट और जिसको घोलते हैं उसको कहते हैं सॉल्यूट तो यह हो गया हमारा सॉल्वेंट इस solvent को हमें रखना है Lickweed के case में और ये अगरже Lickweed के case में होगा तो इसको किसमें measure किया जाएगा Volume में हमें अब जो merge absolute लेना है ये solute भी हमें liquid का haya solute लेना है किसमें measure जाएगा measure किया जाएगा Volume में जैसे दूद में पानी मिला देते हैं ना और उसी तरीके से दूद हमारा do, Solid है खुद हि لिक्वीट के form में था और Water हमारे पास खुद ही Salude का काम का क्या गिए यσ 0 यो कि खुद है, Liquid के Form में था अब अगर इसको इसमें डालते हैं अब देखेंगे इतना concentration हमें मिला कितना मिला तो उसको मेजर करने के लिए लेखेंगे percentage V by V percentage by volume अब percentage by volume निकालने के लिए volume of solute अपन वॉल्यूम सॉल्यूशन multiply by 100 अगर वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट डिवाइड़े वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इंटू 100 कर देंगे तो मैं मिल जाएगा percentage वॉल्यूम बाइ वॉल्यूम तो इसको define किया जा सकता है इसको define कर सकते हैं the volume of the volume of solute dissolving 100 ml of solution is known as percentage V by V it is defined as the volume of solute dissolved in 100 ml of volume of solute solution अगर अगर इस तरह से अगर डिनोटेड हो 10% वॉल्यूम बाइव वॉल्यूम तो तो तैन पर्सेंट वॉल्यूम वॉल्यूम डिने टो डिनोट होगा इसका अगर टैन अपाउन हंड्रेड जो ऊपर रहता है वो solute तो यह हो जाएगा हमारे पास वॉल्यूम और शॉल्य को वॉल्यूम दिया होगा इसमें लीट खूले को नीचे 100 वाल्यूम से यह क्चेंज करेंग यह जितनी बार वियागा इसको आशींज करते में कि अगर व्यूम आफ सॉल्यूम हमें谗े यह पर मास लिख दे इसका कि मॉल्यूम स्कूल इतना गीन है लेकिन हमें तो यह फ़ वॉल्यूम लिखना है अगर मास का टम देगा तो डेंसिटी से उसको एक्सचेंज कर लेंगे डेंसिटी इकल टू मास अपन वॉल्यूम को फॉर्मुला लगा के एक्सचेंज कर लेंगे इसको अब देखो अगर इस तरह से कह दें find percentage V by V of nitrogen if 70 ml of nitrogen गैस प्रेजेंट इन 210 ml of air अगर atmospheric air को देखा जाए जो atmospheric air की gases है उसमें nitrogen भी है और gas को हम लोग वॉल्यूम के टम में नापते हैं जैस को मेजर करते हैं तो वॉल्यूम के टम में मेजर करते हैं तो हमें अगर बता दे कि 70 ml of nitrogen present है 210 ml of air में ठीक है तो कितना होगा nitrogen का percentage volume by volume इसमें देखो answer देखो given क्या है nitrogen का 70 ml given है nitrogen air में जाके घुलेगा तो air हमारे पास solvent का काम कर जाएगा air solvent का काम कर जाएगा air तो पुरा mixture हो गया और ये nitrogen हमारे पास solute का काम करेगा तो हमें दिया है volume of solute तो volume of solute दिया है हमारे पास 70 ml जो कि है क्या असल में nitrogen gas है जिसे लिखते है N2 N2 gas का ये volume दिया हुआ volume of solution कितना दिया हुआ है घुलने के बाद पुरा-पुरा air बन जाएगा उसका दिया है 210 ml ये पूरे air का volume दिया हुआ है घुलने के बाद जो air बनाया उस air का volume 210 ml हमें निकालना है percentage V by V जो कि होता है V-solute V-solution इंटो V-solute है 70 upon 210 इंटो 100 तो यह आ जाएगा 100 by 3 मतलब 33.3 percent percentage V by V इसका मतलब इसको ऐसे लिखा जा सकता है इतना percent आ गया तो इतना volume of solute 33.3 ml volume of solute per 100 ml में dissolve अगर रेशियो लेना है में कि per 100 ml में हम जालो बेश आतर रहा है चलो देखो कंसंट्रेशन टर में जब कंसंट्रेशन टर्म के बारे में deal कर रहे थे तो शुरुवात से हम लोग उसके solute के बारे में deal करते हैं कोई भी क्या है कंसेंट्रेट है या नहीं है कितना कंसेंट्रेट है कितना कंसेंट्रेट है वो कैसे बार चलता है जितना amount हम उसमें solute डाल देते हैं concentration c of any solution depends upon only on the solute जितना ज्यादा solute डालते जाओगा उतना ज्यादा solution concentrate होते जाएगा इसी solute के quantity को measure करने के अलग अलग तरीके जितने अलग अलग तरीके से solute को measure कर सकते हो उतने अलग अलग formula बन जाएंगे concentration term को represent करने के लिए शुरुवात हमने की थी solute को पर्सेंटेज में नाब ले अगर कोई भी solute है तो solute तीन तरीके का हो सकता है कि मास अलब solid लिक्विट और गैस तीनों में solute हो सकता है सब को volume में नाब सकते हैं solid को मास में gas को भी volume इनी को हम अलग अलग percentage में कर रहे थे कभी मास अपन मास का percentage लिये थे मास अपन volume का कभी volume अपन volume का कभी mass और volume का इनी में घूम रहे थे शुरुवात किये थे percentage w by w मतलब मास बाई मास परसेंटेज दूसरा लिये थे मास बाई volume percentage w by w w मतलब मास केमेस्टी में मास को w से दिखाते हैं थर्ड स्टार्टिंग किये थे percentage volume by volume ठीक है solute यही नहीं हो सकता है जितने तरीके से solute को measure कर सकते हैं उतने तरीके से concentration term के formula बना सकते हैं चौथा लिक्वाए थे strength का formula ग्राम पर लिटर में इसको नाव थे डबलू अपन volume बट volume किसमे होना चाहिए लिटर यह था strength यह सब percentage चलना था क्या चलना था जब हम solute को percentage के term में नाप रहे थे अब इसी solute को moles के term में भी नापा जा सकता है कितना moles solute हम डाल रहे हैं किसी solvent तो जैसे ही solute को हम लोग moles के term में नापेंगे तो अब हम इसके molar concentration के term में पहुंच जाएंगे कि concentration of a solute in term of their moles तो जैसे ही concentration को moles के term में नापेंगे तो फिर अलग-अलग formula और बनेंगे यहां तक बात होगे थी percentage की mass volume से सबसे relate कर रहे थे concentration को अब concentration को moles के term में represent करेंगे तो कितने term अलग-अलग हो सकते हैं कि हम moles को उसमें represent कर सकें अब solute को direct पहले समसे पहले हमें mole निकालना पड़ेगा कभी भी इसका calculation करना है यहां तो direct mass volume सब data given रहता था उसको देख लेते थे अब mole का data ढूंड़नेंगे सीधा तो जैसे ही mole के data में आएंगे अब देखो अब अलग-अलग फिर और equation मिलने लगेंगे अब कौन-कौन से equation मिलते हैं आब आगे देखो इसको पान छे आट दस जो भी मिले अब पर नाएंग कंसेंट्रेशन अब सल्यूट अन देखो अब बेसिस अफ मोल्स ठीक है अब कंसेंट्रेशन अब सल्यूट अबमा अब हारानव और कौन सल्यूब पूलग यदो सल्मा गाइखो अबमा पक्साबग्चबार कर harmony मिलने पानवारा त Sono उसदा सक्सान है कंसंट्रिशन अब सॉल्यूट इन टार्म्स आफ मोल के टर्म में अब सॉल्यूट के कंसंट्रिशन को मेजर करना है सबसे पहले देखो पहली चीज़ आती है जो हमें पढ़ना है हुआ है मोलारिटी स्टार्ट करना है मोलारिटी से तो मोलारिटी कहता क्या है जब हम सॉल्यूशन बनाते थे तो अपना सॉल्यूट लेते थे इसके अंदर सॉल्यूट डालते थे अब इसी सॉल्यूट को अगर मोल्स के टर्म में मेजर किया गया है ना तो मास ना तो मॉल्यूम सिधा मोल्स के टर्म में तो कितना मोल अफ सॉल्यूट कितने वॉल्यूम अफ सॉल्यूट में डिजॉल्व है वॉल्यूम हम कंसिडर करेंगे वॉल्यूम को फिक्स रखेंगे कितना एक लीटर में जाके गूल सकता है एक लीटर पानी में कितना मोल अफ सॉल्यूट को हम डिजॉल कर सकते हैं यही बताएगे इसकी मोलारिटी तो मोलारिटी is a concentration of a solution concentration of a solution measure in the term of mole इसको अगर define करना चाहे है तो देखो molarity को ऐसे लिखते है molarity को लिखते है mol of solute upon volume of solution और solution का जो volume है वो लिटर में होना चाहे है तो अगर इस equation से इसका definition लिखना हो अगर इस equation से molarity की definition लिखना है तो देखो क्या कर सकते हैं सीधा सीधा the amount of mol of solute the amount of mol of solute dissolving per liter of solution per liter of solution में कितना dissolve हो सकता है अब ध्यान से देखो mol mol of solute क्या हो सकता है mol का formula mass के term में, volume के term में, number के term में हम देखो mass के term में इसको लिखते है तो यहान लिख सकते हैं mass जिसका mol होता है उसी का mass लिखेंगे तो यहान लिखेंगे w solute mass of solute divided by molecular weight of solute अगर करेंगे molar mass of solute तो यह तो mol हो गया, क्या हो गया, यह इतनी बड़ा क्या हो, mol की value लिखेंगे ठीक है, यह divide होई रहा था नीचे क्या है, volume of solution in liter तो यह है V solution किसमें? लीटर में अगर इस लीटर को लीटर में न लिखें volume अगर ml में दिया हो तो इसको convert कर लेंगे लीटर से ml में तो जैसे ही लीटर से ml में convert करेंगे उपर, 1000 से multiply कर लेंगे एक लीटर में 1000 ml होता है तो अगर ml में data निकालना है तो एक ml कितना हो जाएगा? 1 upon इस लीटर को अगर ml में बदलेंगे तो इससे divide कर देंगे तो यहाँ पर एकर 1 upon 1000 लिखेंगे तो 1000 ऊपर चला जाएगा तो अगर इसी molarity को फिर से लिखना चाहें तो और इसको बदला जा सकता है ऊपर अब 1000 आजाएगा और यहाँ आजाएगा V solution ml में और molarity को capital M से दिखाते हैं तो इसके यह तीन अलग-अलग formula बन सकते हैं ध्यान से देखो अब कभी क्या करेगा तुम्हें solution का volume भी देदेगा और molarity भी देदेगा अधिकतर जब भी हम देखते हैं लैब में लैब में जो beaker रखे रहते हैं न SEL के या किसी और चीज़ के chemicals के तो उसमें हमिशा उसका molar concentration ही जादा लिखा रहता है उसका molar concentration लिखाता है बीकर माल लो 250 ml का है उसपे लिखा रहेगा यह यह one molar है यह two molar solution है ऐसे करके यह one normality है normality है कलक्स चीज़ आती है उसको बताएंगे तो इस तरह से one molar लिखा होगा तो अगर molarity दे दिया हो और volume दे दिया हो हमें के वाल डाटा दो दिया हो एक दिया हो molarity इसकी और दूसरा इसका volume दिया हो तो अभी हम यहां से इसके solute का data निकाल सकते हैं जैसे अभी हमने पढ़ा क्या है देखो यह molarity का m का formula होता है number of mol को n दिखाते हैं n upon v ही तो होती है molarity जब volume को लीटर में रखते हैं तो अगर m into v करेंगे तो देखो यह mol सा जाएगा cross multiply number of mol को n से दिखाते है formula है ना यह उपर वाला यह और volume of solution v से cross multiply कर दो v को इधर यह m v अगर molarity जो दी हुई है वहाँ पर one molar two molar कुछ भी और बीकर इतना बड़ा होता है volume उसकी लिखे होती है कितने ml का वह बीकर है तो वहां से मुसकी में number of mol of solute पता कर सकते है नंबर of mol of solute मालो SCLE था SCLE का 3 mol अगर आ गया तो SCLE का molecular weight तो हम जानते ही है फिर स्मोल वाले formula को क्या करेंगे W upon molecular weight में लगा देंगे molecular weight SCLE का हम डानते हैं 36.5 आ जाएगा यहां W बचेगा और यह 3 चल ला है cross multiply करोगे तो 3 into 36.5 is equal to weight आ जाएगा तो solute का data तो यहां से भी निकल सकता है उस बीकर में यह दो data लिखा रहता है अदिकतर moles नहीं लिखे रहते हैं volume तो volume तो बीकर का खेल रहता है यह बाकि उसका concentration लिखा रहता है बोलते हैं अब ध्यान से देखो अगर जैसे volume ml में दिया रहेगा अगर वी को हम ml में आप रहें तो जो जाता है 10 to the power 3 मोल ने यह मिली मोल आएं मिली मोल डाटा मतलब नंबर अफ मोल एंटो टेंटो झे नुटी पावड़ थी का डाटा आए इसे को बिलते हैं मिली मोल, जब यह ml में लिखाओ, जब यह लीटर में लिखाओ तो पुरा-पुरा मोल आएगा, और जब ml में देगा तो मिली मोल आएगा, तो यह conversion करना सीखना पड़ेगा, इस पर ध्यान देते हैं, यहान नहीं तो गरवड़ी हो जाती है, यह calculation करते समय, ध्यान नहीं दो यह तो गई देखो, मोलेरिटी की बात, इसी मोलेरिटी में देखो, अब अलग-अलग condition आ सकती है, जैसे माल लो, हम दो अलग-अलग तरीके के भी कर लेते हैं, पहला ए, और बी, पहले वाले का जो मोलेरिटी है, वो म, ए, वॉल्यूम भी, दूसरे वाले की मोलेरिटी म, बी, वॉल्यूम भी, अब अगर इन दोनों को हम एक साथ मिला दें, मिलाने के बाद यहाँ पर पोर कर दें इसको, तो यह जो resultant solution बनेगा, उसकी क्या मोलेरिटी रहेगी, अगर ऐसा कोई solution है, जिसका मोलेरिटी M1, M1, M1 है, वॉल्यूम भी यह है, इसको second solution जिसकी मोलेरिटी Mb है, वॉल्यूम भी भी है, इन दोनों को add करते हैं, add करेंगे तो यह बनेगा, यह मालो C बनेगा, solution, C बन गए, तो पहले से इन solution है, तभी तो इसकी मोलेरिटी आई होगी, पहला solution, दूसरे solution को अगर add करके तीसरा solution बना रहे हैं, तो तीसरे solution की मोलेरिटी क्या होगी, तो M, C बताना होगा, molarity of C, तो इसे कैसे calculate करेंगे, अब देखो, गडबड क्या हो जाती है, जैसे, यह quantity direct add-able नहीं है, कि पहले की molarity 1 थी, इसकी टूटी तो इसकी 3 हो जाएगे, ऐसे करके इसे नहीं निकाल सकते, directly countable value, नहीं है, इसे density होता है पानी का, ऐसा थोड़ी है कि, 1 density वाले liquid को जिसका density 3 है मिला दिये, तो 4 density वाला solution बन गया, ऐसा नहीं होता, यहां देखो, गर कोई चीज देखी जाए, तो हो क्या सकती है, यहां कुछ भी बदल जाए अगर, लेकिन number of mole नहीं बदलेगा, अगर इस solution में 10 particle हैं, और यहां पर भी 20 particle है, तो 10-20 जोड़ोगे, तो 30 particle ही इसमें मिलेगे, तो इसको directly add किया जा सकता है, number of mole को, किसको, number of mole को, अगर इसका 20 gram लेकर लिये थे, और इसका 30 gram लिये थे, तो पक्का है कि यहां 50 gram मिलेगा, वो तो कम नहीं होगा, मास तो कंजर्व रहता है, किसी भी reaction में, मास कंजर्व रहता है, न, law of conservation of mask, तो मास का ट्रटा हम मोल से ले सकते हैं, तो number of mole देखा जाएगा, तो constant रहेगा, ठेक, तो अगर यहां number na है, यहां number of mole nb, और यह nc बता रहा है, तो देखो इसको क्या लिखा जा सकता है, तो हम यहां से देख सकते हैं, कि अगर जितना हम na को add करेंगे nb से, उतना ही number of molecule हमारे पस nc के मिलेंगे, है न, number of particle थोड़ी घटा बढ़ा दो गए, concentration तो solute और solvent की नेचर पर depend करता है, particle पर थोड़ी, concentration, solute और solvent की नेचर पर depend करता है, कौन सा liquid ज्यादा hard है, कौन सा थोड़ा सा soft है, किसमे viscosity ज्यादा है, किसमे viscosity कम है, किसके intermolecular forces ज्यादा हैं, किसके intermolecular forces कम हैं, जिसके ज्यादा intermolecular forces होंगे, liquid ठिक हो जाएगा, sauce देखेंगे, sauce, बहुत ठिक होता है, तो ध्याद से देखोगे, तो number of particle तो वह ही रहेंगे, अगर C के total number of particle देख रहेंगे, तो N A, N B को add कर दोगे, तो C के number of particle मिल जाएंगे, अभी बताया थे number of mole निकालने के लिए क्या किया जा सकता है, molarity into volume कर सकते हैं, अगर यह number of mole निकालना है, इसको उदर cross multiply कर दो, molarity into volume, यह number of mole निकलेगा, तो N A का number of mole निकालना तो क्या करेंगे, पहले वाली की molarity, दूसरे वाली की molarity से multiply कर देगे, जाटा तो दिया आई था, फिर N B अगर निकालना हो, तो N B को V B से, N C निकालना हो, तो यह देखो यह आजाएगा, M C, ठेक, इसको multiply कर देंगे volume of VC से, अब देखो फिर से ध्यान से, जितना volume इसका डाले होगे, इन दोनों का add करके, उतना ही volume यहाँ पर भी मिलेगा, है न, एक गिलास इसका डालोगे, एक गिलास इसका डालोगे, तो दो गिलास यह बनेगा, तो अगर volume of C देखा जाए, तो यहाँ लिख सकते हैं कि volume of C जो होगा, वो VA प्लस VB के बराबर होगा, यह जो VC की value से और भी और change कर सकते हैं, यहाँ तो लिख सकते हैं, MA VA, NB VB, और यहाँ लिख सकते हैं, MC, VA प्लस VB, VC के बराबर लिख सकते हैं, VA प्लस VB का टाटा, ठीक है, देखो अब ध्यान से, हमें निकालना था MC, निकालना क्या था, MC की value कितनी आ रही है, और यह VA प्लस VB पुराण divide हो जाएगा, नीच्छ, resultant molarity of solution C, resultant molarity of solution C, MC is equal to यह वाली value देगे, ठीक है, यह formula कई जगा लगेगा, इसको लगाना रहेगा, तो ध्यान देंगे, कभी भी अगर mix करने का question आएगा, तो number of mole हम इसा बराबर करेंगे, चाहे gaseous item को mix करो, चाहे solid को, चाहे liquid को, कुछ भी करो के बाकी सारी चीज़े का directly add नहीं हो पारेंगे, लेकि number of particle तो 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 number of mole को हमेशा बराबर करेंगे, यह हमारे पास counting यह बार बार count हो रहा है, यह directly count हो जाएगा, अब देखो दूसरा तरीका, गौर किया होगा, जैसे कोई अगर थोड़ा concentrate solution होता है, हम लोग उसे पानी मिला के उसको हलका कर लेते हैं, है ना, दूद है ही मान लो, दूद बेचने वाले आते हैं, गपला करके चले जाते हैं, इसका molarity M1, volume B1, यह original दूद है मान लोग, यह milk, original वाला, original वाला है तो concentration ज्यादा होगा, है ना, अगर से concentration C1 है तो यह पका है कि C2 से ज्यादा होगा, यह नकली वाला मिलक है, यह water वाला मिलक है, water मिलकली के लिए, इसकी molarity M2 और volume V2, C1 concentration C2 से ज्यादा है, लेकिन फिर ध्यान से देखो, उसके अंदर कितना भी पानी मिला तो number of mole of solute अभी भी बराबर रहेगा, जो दूद था, दूद का volume थोड़ी, दूद के particle को थोड़ी change करते हैं, तो एक्षटा water add की हो ना, water तो यह solvent क्यों कहते हैं, जो हम लोग लिक्विड पार्ट यह solvent में घोरते हैं, यह solute तो अभी भी उतना ही है, यह solute हमारा दूद के तरह काम करेगा, पानी थो अभी भी उतना ही है हमारे पार, पानी बढ़ा रहे हो, solute अभी भी उतना ही बचेगा, ना, फिर number of moles को बराबर कर सकते हैं, तो अगर यहाँ पर फिर से number of moles को बराबर करोगे, तो N1 बराबर N2 लिखो गए, और N1 की value हो सक करके उसको मतलब थोड़ा सा light बनाते हैं, तो इसको बोलते हैं, dilute करना, dilute, chemical पढ़े होगे, concentrate पढ़े होगे, dilute acid, concentrated acid, यह होता है, dilute वाले में थोड़ा सा water add कर देते हैं, कोई भी solution को थोड़ा सा हलका करना है, तो dilute डाते हैं, तो ही case है dilution का, यह है mixing का case, जब दो अलग solution, अलग-अलग molarity और volume के साथ इसको mix कर रहे हैं, तो यह कहानी है, mix यहाँ भी कर रहे थे, लेकिन water mix कर रहे थे, तो dilute कर रहे थे इसको, तो यह dilution का case है, तो dilution के case में formula यह लगाएंगे, mixing के case में formula, यह लगाएंगे, ठीक है, यह mixing का case है, और यह dilution का, ध्यान देना है, कुछ भी करो, यह बराबर ही आएगा, number of mol के साथ खेलवार, नहीं कर सकते, तो यह कहानी है, molarity की, ठीक है, तो molarity होती क्या है, number of mol of solute, यह ध्यान देखना, solute का ही mol लिखना है, solvent, solvent का किसी कमत लिख देना, और यहाँ पर हमेशा volume of solution ही लिखना है, volume of solute देके push देता है, यह volume of solvent देके push देगा, हमें पूरा-pूरा volume of solution निकालना पड़ेगा, वह भी लीटर में, लीटर में नहीं दिया है, तो ml में निकालके उसको 100,000 से multiply कर लेगे, दोनों data को इसलिए ध्यान से लिखना है, यह नह mixing का, mixing of different molar solution, अब अगर इस molarity की unit लिखा जाए, तो mole divided by volume, वह भी volume लीटर में, तो इसको हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं, mole per litre से, mole per litre से, molarity की असली value होती है, mole per litre से, अगर अब किसी भी solution का concentration लिखना होगा हमें, जैसे मालो solution A है, उसका कुछ concentration है, solution A का concentration मालो 5 mole per litre है, तो अब A को ऐसे नहीं लिखें, यह तो A है न, A के आगे square bracket लगाएंगे, जैसे ही A के आगे square bracket लगा देते हैं, इसका मतलब होता है, हमें इसका concentration लिखे हुएं, अगर लिखना होगी, concentration of A is equal to इतना, तो पूरा-पूरा लाइन थोड़ी लिखने जाओगे, और concentration of A is equal to इतना, ठेक, उसको short denote करने का तरीका, A के उपर इसे square bracket लगाओ, और यह हो जाएगा, इतना, A के उपर इतना लिखा दे, साब पता चलेगा, A का concentration लिखा हुए, रेप्रेजेंट करने का इसका तरीका है, जिसे वेक्टर A लिखना हो, तो क्या लिखनेंगे, वेक्टर है, सीधा A के उपर arrow लगा, तो पता चलेगा, वेक्टर है, यह concentration का सिम्बाल है, बुक में यह लिखा हुआ मिलेगा कई जगा, concentration पढ़ रहते हैं, अब पढ़ना है, अगला टर्म, पहला पढ़ लिए, molarity, ठीक, दूसरा, अगर हम solute को मोल्स के टम में लेख रहे हैं, तो दूसरा हमारे पर स्टम आता है, molality, अब अगर molality को ध्यान से देखा जाए तो होगा क्या, यह हमारा बीकर, हमारा solvent, यह रहे हमारे solute, जिलको हम लोग यहां डाल रहे हैं, solute को मोल, इसके टम में में मेजर करना है, molar concentration पढ़ रहे हैं, in the terms of mol, लेकिन अब यह जो solvent है, यह solvent को लीटर में में मेजर नहीं करेंगे, यह solvent को mass के term में measure करेंगे solvent को mass के term में measure करेंगे और वो mass में जो होना चाहिए वो kg में होना चाहिए सिदा-सिदा kilogram में, SI unit तो अगर molarity को define किया जाए तो इसमें कर कर है mol of solute dissolve in इतना mass of solvent यही होती है molarity कि जितना amount of mol of solute हम dissolve कर रहा है किसी x amount of solvent के mass में और वो mass भी किसमें होना चाहिए kg में तो इसको कहेंगे molality molarity में क्या था? कि the amount of mol of solute dissolve in per liter of solution यहाँ पर kg of solvent है वहाँ पे था molarity m भराबर n upon v solution था यहाँ पर क्या हो जाएगा n upon w solvent हो जाएगा solvent है देखो ध्यान से इसमें इसमें confusion मत हो नहीं solvent है यह solution है है ना? बच्चे यहाँ पर solution ही लिख देते है mistake हो जाता है इसको solvent ही लेना है कि और direct solvent solution नहीं तो molarity अगर लिखी जाए है molality तो यह हो जाएगी moles of solute divided by w solvent और जो w solvent होना चाहिए हमारा kg के term अगर यह solvent kg के term में नहीं है gram के term में और mole को देखो और क्या चेंज कर सकते हैं mole को लिख सकते हैं w solute upon molar mass of solute यह हो गया mole इसको लिख सकते हैं w solvent gram अगर इसको gram में लिख रहे हैं तो उपर thousand से multiplication यह बन जाएगी molality का formula इसको small m से लिखते है मोलारीटी को capital M और इसको small है molality में यहाँ पर volume of solution लीटर में आता था यहाँ पर weight of solvent आता है वो भी kg में बात क्या है कि जब भी हम solution बनाने जाते हैं तो हम solution भी तो अला गलक तरीके से बना सकते हैं solid, liquid, gas solid, liquid, gas तीनी तरह के matter रहे हमारे पास ठीक है अब देखो इन सब का कर क्या सकते हैं सबसे पहले हम अगर यहाँ solute का data कर लिखना शुरू करें और यहाँ पर solvent का data लिखना शुरू करें तो solute और solvent को जोड़ेंगे तो हम बना को solution मिल जाएगा ज्यान से तो को यहाँ बात आती क्या अगर solute हमारा solid है और यह हमारा solid हुआ solute solid ही हो सकता है solvent हमारा liquid में भी हो सकता है कि अफिर से हमारा इव साली हो सकता है और यह 50 में सकते हैं लोह को शॉल्य मिला रहें जैसे ICES घूलाय बनाते भोल्ड बनता ना यह सीमेंट को बालु में बिलाते डार स्था शा resonate Всё है अब आ इही बनता ओस्वार केश सॉझी एभी स्था चुने भी हमारा वां solvent हमारा liquid के टम में हो जाए solid के टम में liquid के टम में हो जाए salt in water का solution salt in water का solution देखो कुछ इस तरीके का है solid को gas के साथ देखा जा solid particle gas में dissolve होने चाहिए जो हमारा air है air के अंदर जो suspendical matter है या जिसे हम pollutants बोलते है सब तो इसी में dissolve है air में नहीं छोड़ी छोड़ी पार्टिकल या dust particle in air, fog जिसे कहते है ना ये को होता है fog ये को होता है smoke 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 पानी गैस में लिक्विड मॉलिक्यूस होते है fog में धुंद जो होता है इसे कहते है धुंद के बादल चागए ये smoke smoke मतलब धूमा ठीक ये है solid के case में फिर देखो अगर लिक्विड को solute ले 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 तो फिर liquid solid liquid का liquid के साथ और liquid का gas के साथ फिर combination बनाया जा सकता है तो जब liquid हमारा solute है और फिर solid इस बर solvent हमारा solid हो जाएगा solvent हमारा solid हो जाएगा ये तो फिर solution बनाना पड़ेगा ठीक है यसे मालों मिट्टी है solid उसके अंदर पानी बना दिए पानी डाल दिए ना या यह दो कोई sponge है ना sponge solid होता है पड़ता है ना sponge हीजा solid पानी डाल दो इसके इंटरस्टीसियल पोर में पानी चला जाएगा लिक्वीड का solid के साथ liquid का liquid दूद में पानी फेट रहते हैं भी सब लिक्वीड को gas में यही है फॉब solute liquid होता है फॉब और देखो अब gas को solid में डाला जा सकता है फिर gas को liquid में गोला जा सकता है और gas को gas के साथ मिला जा सकता है गैस को solid में कैसे dissolve किया जा सकता है एक तो केसी sponge का हो जाएगा ठीक है दूसरा प्यूमी की stone आते हैं कुछ जो stone पानी में तैरते हैं ना उनके बीच में air molecules के लिए gap होता है बायोन फोर्स उसके provide करते हैं cavity होती है छोटी छोटी स्पेस की जो राम जी पूल बनाया थे पत्तर तैर रहा था पोरस पत्थर कहते हैं उसको पोरस पत्थर में बीच में च्छेद होते हैं वापे बीच में जाकर गैस भर जाती है गैस को लिक्वीड में कोको कुला पीते हो गए लिक्वीड होता है उसके अंदर कर्मट एक साड़ गर्स को हाई प्रेसर के कारण बर देते हैं अग गैस को गैस मेरी air जो मिक्षर है तो सॉल्यूसन ही हम लोग अलग लग तरीके से बना सकते हैं तो जो हमारा यह सॉल्वें उन लीटर में लिखेते तो वालिम मतलब लिक्वीड में घोल लाए तो सो कांव लोग यहां मास केजी में लिखे है मतलब मतलब इसको सॉलीड के सॉलीड के टंब में मेजर करते हैं तभी तो मास के जój में आया होगा। नहीं दो चीजह को मिला दो वह तुम्हारा मन जो बना लिक्विड हमेसा थोड़ी बनता है हमारा तूथ पेश्ट भी तो सॉलिउसानी है इन ही सब से बनता है फिर सब सॉलीड का सॉलीड में डालोग ऐलाय बन जाएगा ना सॉलीड को गैस में डाले यह एरोसोल जिसे कहते हैं यह रोसुल समझते हो सेंट वेंट मारते हो जाकर सब मिक्स हो जाता है यह हमारा यह पॉल्यूटेंट जितने है लिक्विट को सॉलिड में डालोगे यह ही मलसन वगएरा बनाता है इमलसन का नाम सुने गभी अभी आगे वाले चेप्टर में पढ़ाएंगे ठीक है उस तरह स लग-Alग सॉलिट आता है यह से हैं मोलारिटी मोलाइलिटी नुडिए मोलाइलिटी बोलता है की हमांट ऑफ-फ मॉल來了 के केजी ऑफ सॉल्वेंट अब इसकी यूनिट देखी जाए मोल अपॉन मास मास इन केजी तो मोल पर केजी मास किसमें नीप गया केजी में और सॉल्यूट को मोल में तो मोल पर केजी इसकी यूनिट होती है और कभी-कभी बुक में इसमें दिखा रहता है मोलल सॉल्यूस है इस इसको रिप्रेजेंट करेंगे हम इसा small m से, capital नहीं, capital से molarity दिखाते हैं, इस वाले को small m से, दूसरा अंतर देखो, molarity और molarity में होता क्या है, दोनों में पूस्ता है वो ध्यान से, यह दो को यह mass का time है, जिस solvent में हम dissolve कर रहा हैं, वो mass का time है, लेकिन जैसे ही molarity की case आती है, जैसे ही case molarity का आता है, N upon V solution आ जाता है, और जैसे ही V solution यह volume है, अगर temperature और pressure को change करोगे, तो volume बार बार बदलता है चला जाएगा, अगर temperature और pressure में change कर रहे हो, अभी temperature 25 degree है, गर्मी आ गई, और 40 degree हो या 45 degree होगे, तो इसका molarity बदल जाएगा, गरम चीज करने पर कोई भी solution थ उड़े जाएगा न, और उसके बीच में molecular distance बढ़ जाते हैं, इस तरीके से, ठीक है, तो और यह, डबलू solvent यह mass है, mass constant होता है, mass कभी change नहीं होता है, mass is constant quantity, तो कितना भी temperature और pressure बढ़ाओगे घटाओगे, इसका mass change होने वाला नहीं है, तो हमें बूचता है कि आप किसको prefer कर करना चाहेंगे, तो हम prefer करना चाहेंगे, molality निकालने के लिए, क्योंकि पता चला, इस molarity को हम कब निकाल रहे हैं, मालो ठंडी का मौसा में उसमें निकाले, temperature बाहर का 15 degree Celsius था, अब यहीं जो data हम calculate किये हैं, इसको गर्मियों के समय अब जाके practical कर रहे हैं, तो वो value same नहीं आ constant, यह change हो जाएगा, लेकिन यह change नहीं होगा, तो इसको ज़्यादा prefer करेंगे, ठीक है, no down कर लो, molality क्या होता है, solution में, कि बद दो ही तो term होता है, एक solute होता है, एक solvent होता है, अब इनी दोनों का ratio निकालना होगा, moles के term में, इनी के ratio को बोलते हैं, mole fraction, बस यही काम करना है, समझ गया है, नहीं समझे, क्यों आप solvent को भी moles के term में मेजर किया जाए, और जो solute ले रहे हैं उसको भी, moles के term में मेजर करते हैं, है ना, क्या कर रहे थे अब ततर, जितने भी concentration सम पढ़ें, सबको अलग-अलग चीज में मेजर कर रहे थे, अब देखो, यहाँ पर ECI बदल दी है, solvent का unit बदल दी है, अब इन दोनों में ratio लेना पड़ेगा, कि कितना mole solute का डाले हैं, तो कितना mole solute का डाले हैं, किसी solution में mole fraction निकालना रहता है, third, concentration of solute in terms of mole, जिसको बोलते हैं, mole fraction, और किसी भी solution में किवल दो ही term है, एक बार number of mole of solute निकाल लेंगे, और दूसरी बार number of mole of solvent निकाल लेंगे, तो mole fraction है क्या, mole fraction को देखो, इससे represent करते हैं, इसे बोलते हैं, काई, क्या बढ़ते हैं, C, H, I, काई, X मत लिख देना, थोड़ा बड़ा टेड़ा वेना करके लिखना है, या तो एक इसका ये डिंडा बड़ा कर देना, और दूसरा वला इसे छोटा, ठीक है, तलवार देखियो, तलवार ऐसे निकलती है, उसका ये पाट छोटा होता है, ये ऐसे, तलवार यहां से हेंडिम पकड़ते हैं न, कुछ इस टाइप से, काई, के तना बड़ा कॉपी में जगा तो होगा नहीं, नॉर्मली, तो काई इकल तो दो मोल फ्रेक्शन, टेक, तो मोल फ्रेक्शन, हम फ्रेक्शन के वाल इंड्विजवल चीज़ कहीं निकाल सकते हैं, न, तो पहली बार कैलकुलेट करेंगे, फ्रेक्शन सॉल्यूट के लिए, दूसरी बार फ्रेक्शन से कलकुलेट करेंगे, solvent के लिए तो यहां solute लिखते हैं तो अगर mole fraction of solute निकाल रहे हैं तो सबसे पहले लिखेंगे उपर mole of solute पहले ही बता थे अगर किसी भी चीज़ का fraction निकालना होता है तो fraction कैसे निकालते हैं तुमको fraction निकालना सिखायते पहले उपर निचे करना सिखायते फ्रेक्शन fraction किसी भी चीज़ का निकालना है तो हर दम लिखते हैं part upon total part ना जी हम लोग को भी पढ़ायते हैं हर दम part upon total part तो हमारे पास ही जो solution इसके दो part है एक solute और एक solvent पहले इसका निकाल रहे हैं solute का ती होगे हमारा part पहला part total part देखोगे तो कितने term आजाएंगे दोनों term solute का भी मोल और solvent का भी मोल यहां लिखेंगे total मोल total मोल में आजाएगा हमारे बस N solute भी और N solvent भी यह दोनों आजाएगा तो मोल fraction is defined as the mole of a component यह एक component है solute लिखें है तो इसका एक component है solution के दो component थे उसके एक component the mole of a component to the total component of a solution उस solution में जितने component थे अब मालो तुम लोग होगे भाहिया बस दो ही होता है दो नहीं अगर मालो इसमें कोई तीसरा चौता पांचवा solution जोड़ दिए तो यह solution यह जो आएगा total part वो और बड़ा हो जाएगा तो एन पहला पार्ट दूसरा पार्ट तिसरा पार्ट नीचे और add करते करते चले जाएंगे लेकिन उपर केवल एक काई लिखेंगे यह individual निकालते हैं तो mole of solute mole fraction से हम individual components का mole निकाल सकते हैं molality और molarity से केवल हम mole of solute ही निकाल पा रहे जाएं लेकिन यहां पर mole of solute और mole of solvent और उसके बाद भी जितनी additional चीज़े add करो के individual component का भी mole निकाला जा सकता है तो यह पहला case हो गया है अब solute के टम में सेम अब इसी चीज़ को निकालना है solvent के टम में काई solvent solvent निकालना है तो उपर solvent का ही mole होगा जिसको निकालते हैं उसका mole उपर होता है mole of solvent upon total mole total mole मतलब and solute upon and solute mole fraction लिखने के लिए mole fraction लिखने के लिए करते क्या है अगर solute का mole fraction निकालना है तो mole उपर solute का लिखेंगे और नीचे total part कर दें और solvent का निकलना है तो उपर solvent का नीचे total part कर दें अगर सारे component को जोड़ दिया जाए किसी भी solution के अगर fraction कभी निकालते हैं हम लोग पार्ट अपन टोटल पार्ट और जितने उसके component हैं सारे component को जोड़ दोके तो इसा वन आना चाहिए और आता भी वनी कितने भी पार्ट होते हैं उसको जोड़ो तो वन आ जाए कि इसको मालब पार्ट यह 3 by 4 है तीन चाहिए और यह वाला पार्ट 1 by 4 है दो बार्ट में डिवाइड होगे अब इनके अगर इंडिविजुल फ्रेक्शन को एड़ करोगे तो वह नहीं आएगा में साथ कि इप उसी तरह यहां भी होता है कि सौल्यूट का मोल और सौल्वेंट का मोल जोड़ दिया जाये तो हमेसा कितना अगर जोड़ दिया जाए तो हमेसा बन आ जाएगा इसको लिख सकते हैं दूसरे तरीके से कि काई सॉल्यूट लस काई सॉल्वेंट इन दोनों की वैल्यू वन आएगी अगर वन नहीं ला पा रहे हो तो आप इसको कैल्कुलेट करके देखते हैं पूरा अच्छे से अगर इंडिविजुल कॉंपोनेंट हम बाटते हैं किसी एक पार्ट के तो उसके सारे फ्रेक्शन को जोड़ोगे तो हमेशा तो यूनिटी या नहीं है यूनिटी मतलब आना वन आना देखो यहाँ पर अगर काई ये और काई वी को एड करते हैं तो देखो क्या मिलता है देखो यह देखो काई सॉल्यूट काई सॉल्यूट देखो यह था मॉल आफ सॉल्यूट अपॉन मॉल आफ सॉल्यूट प्लस मॉल आफ सॉल्वेंट एन-solute upon n-solute plus n-solvent यह है solute का mole mole fraction इसमें अब add करना है solvent वाला का solvent का देख़े यह solvent का add करना है तो यहां लिखेंगे n-solvent यहां पर लिखेंगे n-solvent और total जो होगा वो होगा n-solute plus n-solvent ठीक है चाहो तो solute को a लिख सकते हो कि a हमारा solute है b हमारा solvent है यहां simple term में अगर लिखना चाहो तो n-a हो जाएगा n-a plus n-b प्लस यह n-b हो जाएगा solvent के लिए b वाला सब्दी उसकरना है और यह हो जाएगा n-a plus n-b fraction आया l-s-m लेंगे देखो दोनों तरफ l-s-m सेम है denominator सेम है न तो यही पूरा n-c-m हो जाएगा इसका n-a plus n-b और denominator सेम है तो उपर वाले चीश को mole fraction of solvent को add कर दिए तो कितना आ गया यही करना है एक्जाम में क्या करेगा एक का data निकाल देना तुम लोग mole fraction दोनों का निकालने को पूछेगा mole fraction of solute यह solvent का अगर दोनों का पूछ रहा तो किसी एक का निकाल देना में किसी केल्कुलेट करेंगे यह किसे निकाल लेंगे तो mole fraction हमने यह बताता है कि किसी भी solution में solute का mole और solvent का mole में relationship कितना है on the basis of their ratio ratio के basis में क्या ratio उससे हम calculate करते हैं तो mole fraction components का निकालते हम भी individual terms का किसी भी solution के कितने भी terms से कोई मतलब नहीं हमें individual का निकालेंगे वो अगर और बढ़ता चला जाएगा तो और बढ़ता चला जाएगा ध्यान से देखो इसकी एगर unit लिखनी हो mole fraction की देखो उपर भी mole का term है नीचे भी mole का term हाएगा तो इसकी unit हो जाएगी mole divided by mole मतलग कुछ भी नहीं unit less quantity यह क्या है कि इसकी कोई unit नहीं लेंगे unit less dimension analysis पढ़ते हैं तो लिखते हैं यह तो physical quantity मिल गई mole fraction लेकिन इसका dimension नहीं मिला तो कुछ quantity ऐसी भी होती है जिनके जो quantity होती है लेकिन उसके पाद dimension नहीं होता है तो यह quantity है जिनको कहते हैं dimensionless quantity तो अब सारे हमारे concentration के term खत्म हो गया concentration के term on the basis of percentage and concentration के term on the basis of moles of solute and solvent सारा note डाउन कर लो ठीक है ठीक है ठीक हो को रहे हैं पंड़ा चला लागे है याप सबकत वा सक्क्तूअ पर्च सीन और्म रमैं आए्ध मैं सबत्तरों कि इनके सब्सक्स का करेक्ट पंड़ा आढे हम इनको का करेक्ट आ लड़ एक खो मेठी गम को कि पॉरे हैं चाहल वे कुन को अङ़-स काहल जा लड़र जैसे बजसे लाइतक, तीज है कि बढ़ाई आस लाइतक. दीज है कि बढ़ाई सिल्कोरा, यजस कि बढ़ाई. गद्दी एंदेले शपतक. बढ़ाईन, एक्सिता. इस्तों तो इस नभर फुवल लागा माद जो नमबर फुवल फुवल पीश है किर्ट आपको फूल फुई पीशार्प्रेश्णिड़ देने वाला या या ये इस काइट पासप्ट निंगा जा इए इसके ज़ाएटिमें अमगा हुआचा कुछा पान और ये सुन तो ये जैसे मालू यहां में पियूंते हैं वही तो लिसका निहीं है वही तो लिसका बंदर को लिए आगे सब्सक्राइफ कि तैसे बात क्या आती है कि आप एक है कमिल मां रूट पुछ और होगा पुछ और सेक आवी मस्रा मोलर मास्क तुछ और तो हम इसके कितना चाहिए अगर मान लो इजाब सम देखा है इसका 2 gram इसके 5 gram मिला है इस इसी है 6 gram यह बना है इसका 2 gram इसके 5 gram से बनाए तो इसका 6 gram बना है तो आप इस इसके में कि रिलेशन से लगाता है हम यह पता कर सकते हैं अब अगर मान लोगे अग्ला पुष परिशन देदे कि अगर A का 7 gram लेंगे तो C कितना बनेगा C कितना बनेगा यहां कि कि बोल सकता है कि अगर B का हम यह 9 gram ली आए कि तो C कितना बनेगा ने हाँ पूर जकता है त बहुत है हुं और फोटर कई के साथ इतना ग्राम मुद्पै अघर के साथ गयाने जो यह पार्वर को तो में त्लीक दिखालते हैं मास नबर और पॉलियूम्स है मास और वोल्यूम्स इंटीन अप्राव में वोल इन प्रवाट है हम दो लेकर चल रहे हैं तो हमारे पास तीन रिलेशंशिप बनें तो और से बाते हैं कि मास का नमबर के सब लुए इसके बुलें कि मास नमबर रिलेशन निए ये दिए मास मुंद रिलेशन निए इस मारो लोड़ ते लिए ठीक है और तुछ ये कि कि इतने नमबर लगे कि कि अधान जो आ और तो अ वंक्ना अधरे कान मास नवर पूछ रहा है सब्सक्राइज अ पर अब मास का नंबर के सब एक इस प्रोडरी अ पाला यह मास के शाथ मास पोल्म इन ज्राइज और अ कि ना क्षब देगा और कि वॉलिम खी निंग िजिए रहा है कि ना नहीं वी एक रहा हते हैं अब ज़ेए मास के साथ कि रिषान का निबात करते हैं अ मास के साथ रिषान करते हैं कि आपी अफान पर चाला हो corona फोर्म ऐे में अणया ऐसे हो तो हुलें देखन Smells पर दोनों मास कर दोनों आजर में सो आप कि आउल सो None वखोडीस एक की सिर्पर दोनों वॉल्यमे कि आउट वो जिस वाद करेंगे कि है कि हम हुआ rediक्षन कर रहा रहा है अब के सिलेसे को इस नोगा बना है एक निया बना नहीं है दॉट दॉट इस निया रहा है तो हमें इसको बैलेंस करना होगा हमें इसाम पहले इसको बैलेंस करने कि इसको बैलेंस करने कि इसको बैलेंस करने कि इसको बैलेंस करने कि इतना है इस्के नीचे इसके आठी म्नपर गटे से कोफिशेंट को गणे, इसके अगर दाने है तो हम वे पता ने हुझा है, इसके और हम एक मोल आउट्रोजन लेंगे तो हम एक मोल हाट्रोजन कहा है तो हम जो सबिसा है इसके अजे एक मोल को टी मोल चे यह यह कि mast श्वेश्ट को लिए फिट करा दे से एक चमच् रिए पकता है कि मोलेका सिप्त निवस्ट करें दुकर दे जो कर दो पहार मिले, आप चम चुने है जैक है अब हम इसमें एक का मांगा मोले के प्टक दो C मिले इस तुने तक ज़ए, अब के सब्हिलoben के अंगूरे है तीक है बन मॉल किले इसका मास कितना हुदा है घर बूला मास इसका 14 पॉर्टी फॉन्टीएर इसके 28 ग्राम को हमें इसके 3 मोंफिक माससे रेट करना है 6 वाल इसके 6 ग्राम 3 तूटा 6 अड्रोजेंस ने दो होता है और 2 तूटा 3 तूटा 6 30-34 इसका मतलब यह हमारे पास जन्रल है यह पर 1-5 gram यह लेंगे, 6 gram यह लेंगे 34 gram यह हमें बिलेगा अब हमें जैसे हमोले अमास काठाट है तो जन्रल डाठा हमयद जाता हम 34 हमा बनान नहीं चाहेंगी आप में आप उसे जादा बनाना चाहें या तो इसे कम बनना चाहें कुछ भी मनाना चाहें क्या तरहे है जैसे इंग्वांब गबद भी अगर बोदे कि हूंने मात बचर यह के हमें 50 गराम बनाना है ठीक है हमें किसी की तरह 50 gram NS3 चाहिए है कि उमें 50 gram NS3 अब वे बस दागा दिया है कि प्रोड़क्तों के 50 gram चाहिए अब हमें टेकना रियक्टेंट के नहीं को पता नहीं है अब हम धीरे-धीरे इस रिलेशनशीप को निकाल के हम सारी रियक्टेंट की वैलू पता है कि हम नाइट्रोजन कितने ग्राम ले और कितने ग्राम हाइट्रोजन सब उसको रियक्ट करें तो हम एग्जैक्ट 50 gram अब उनिया मिल जाए तो सबसे तहले 4 नाइट्रोजन बेले व इसको और बॉलट के लिए सकते हैं इसको आगे लिए 34 gram NS3 को बनाने के विए जी चीज को निकारतों से राइस साब जाते हैं यह अन्नोन है ना अब उजकर कितना जाना ने मता रुचकूप साइप अच्छे सब्सक्राइब लेक्ट कि रहा है इसका हमें वां इस्पी लेगे है ए प्रटिज ऐ लम्ट पर्टिज ने की लेगा है कि युनित्री मैंसर्, यह लेकिन हमें हमें की कालना किसमेंस है, हमें हमें 50 ग्राम चाहिए, वन ग्राम के चाना कर 50 ग्राम के निये, इसी को 50 से मर्पी क्लाइब करतेंगे, हमें नुक्ता नाइक्रोजन लगाना पड़ेगा, इसे कालिप्रेट पर किसमा आठा है? पर कि अधिनी डंद्री शुष आया, ग्राइकके कालोजन लगाना पर किकला ओर इसी तरह से यही रिलेशन्सिप लगा के हो हम घ्रोजन का बता कर रहे हैं यह अधियोन को माँच कितना लेना है और है दो है और आटोजन पार है तो है दो है तो है दो क्या है तो 34 ग्राम नच्पी बनाने पी दिए है अब में लग रहा है 6 ग्राम फैक है ठीक है, तो 1 gram NSP दनाने भी नहीं है, हमें लगएगा 6 upon 34 gram S2 hydrogen gas, ठीक है हमें 50 gram नहीं है हमें लित कर दिमन कर दो चकर में आप्र कर को जार शogen कर दो आद है क्यां कि आपक प्रुदा रुटाल से प्रुदा दो अशब गल कि अंप। नहीं है य। अच्विल क्या है य। लग दौटप में प्राइब करें जिसे पांपने करें प्राइब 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 करें प्राइब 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 कर नहीं हो तो हम यह ग्राइब करें कि मोल के इस के इतने बांप मिलें जनलागेन एक मोल की की दी और नहीं है और हीडोजन तर फिसना लगेगा तो 8.8 शुच रांप तर इन दोनों को लखक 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 लखके तो तो फिटी कास पस आजाएगा लॉब दाटी जबेसान अफ मांस इस इक ब्यांद मास इस इपल्मास अफ डार शुच जोटरी केसे पर ब्याज़ थे साथ है अब हम स्टाइक्यमेटरी लिसंसिक लगाता लेकि ए और बी करता इस तरह से च्या आप सकता है हम stack here RIS Fam Himselfенной University YouTube dealer अम किवार में जहिए करते हैं तो हमीं बने के टाटा को साह इसका गीजए अनिधि इसका गीज़नी इसका आघ लिगा हम क्राथ कि अविक करते हैं हम इपनों से नी ना भाल के पहने सब आथ संसरी और हम अधंञें इसका जाए उसका है इसी तरह value के kind day सकते है निंब एकन पर दे सकते हैं सबके, इन फिर सकते हैं अलग इन तो यह go कर दिख्यांपर हो yudh मास कर देखेट कर दिख्योंजेगे अगर इसी ग्राउम्पल को मांस मिलेशंसिक तो फिर तो फटना क्या जा जबिए अब देखें कि यो महलों वहार पाट ही होगा स्टीक है माउस मास्स पाट दीडिए कर्कें मांसमेस मांस्सिक स्टना के लिए मांस मों बड़ तक रिलेशंसिक अगर हमें बोले पर्शन दे कि हाव मैनी मॉलिंग इसे लिखते हैं कि हाव मैनी कि है कि कि अरुडर कि यह बनाने समती है जो नहीं, अब भीक्ता को भी मश्य होगार नोंपर हो, तो अब स्थ आपके लिए शोजा है, अब कियो पर को भीके डाटा नहीं सकते हैं, जैके हैं, इसका बनाम के उसके और आले हो, जाखता है, इसका बने नाम वह नोंपर के बनाने हैं, जैके पर आले है and तो इसके पिसना में लिए 2 बनेगा लिए 2 बनेगा लिए 2 बनेगा तो हमें वहाँ से टाटा तो खिर है अगर हम 3 एंड में molecules लेते हैं इसके S2 के तो हमें इतना भी लेगा हमें नमबर का मास केसाब रिलिशल चाहिए तो हमें 24 ग्राम अमधर विखावा तो हमें यहां जिखें कि इसके 34 ग्राम अमोंया मिलगा अगर इतने molecules हो रहे हैं तो हमें इतना मिलगा तीक है इसको 33 ग्राम 3 बनाने के लिए हमें सामिछ 3 ने S2 लगा ने मसा आवके टोड आँगा 3 x 6.02 to 10 to 3 kW 3 volumeses of S2 लगा इसका बनाने कि इसका हम सो 1 g बनानाने इसलिए चीपी 1 g बनानाने 3 x 6.02 to 10 to 3 kW 30 to 10 to 1 मॉलिक्यूल को एच्टू लगेगे हुआ है हमें कितना चाहिए चुपर के नाम कटाना है हमें 50 ग्राम चाहिए 31 ग्राम के लिए अब इसी को 50 से 50 ग्राम एनिस्ट्री बनाने से लिए अमें लगे था 3 x 6.0 229 24 ग्राम के लिए अब क्यों के लिए अब तो नमबर आप तुमारी का लें ने है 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 जो आए पोटेंट यह वालिक्मी यह मास का नाटा था अमने नंबर के साथ मतमने मास को नंबर के साथ ही रिए तर दिया जो आएगा अब बचा बॉल्यूम का हम किसी के बॉल्यूम को किसी के मास के साथ किसी भी नंबर के बॉल्यूम के साथ में अब अग्री कंडिशन अब अग्री साथ है इस टीपी के दी हूँ तर दिशन आपके वाट की देखता है कि मास के बॉल्यूम की जैसे है तो अग्री अग्रण एस्टीपी पर बात करते हैं को कि मों लिकाते हैं है सह जाथिस्टी अग्री तो जैसे के अग्री कन आक है कि अग्राइस लिटर वॉल्यूम का मास के साथ है कि अग्री साथ माँन से कशलन को आग्रम मास को कि इसका ने कि वोल्यू टार इस तर्ट अग्राइब कर देखा रहे रिचाए की अधोस्तिक वॉल्यू लिटर् इस जा में कितना माश में जाए था था यह जिए था था या लिख सकते हैं कि 22.4 लिटर एंटू से हम 34 ग्राम आमोनिया बना सकते हैं अगर इतना लिटर हम एंटू दे लें तो हम इतना ग्राम अमोलिया बना सकते इसके मताब 34 ग्राम अमोनिया से 22.4 लिटर एंटू गैस रिवाइड है इतनी गैस कि लेगी अगर हम इतने लिटर तो हम 34 ग्राम बना लेंगे इसी तरह 1 ग्राम के लिए देखा जा तो एक ग्राम अमोनिया बनाने के लिए हमें 22.4 अपान 34 लीटर और एंटू गैस लगेगा रिक्वाइड है हमें डाटा दिया 50 ग्राम इतालने के लिए तो 50 ग्राम करने का लिए अगर 50 ग्राम एंश 3 बनाना तो यह तो वन ग्राम का था इसी को 50 से मटिप्लाई कर देते हैं इतना है रोगो हमारा अंसर क्याप्लेट में देख लेते हैं है अगरा आइट टू पाइंट नाइन पोल लीटर और एंटू गैस तो हमें इतना एंटू गैस रिक्वाया गैस बनाने के लिए और इसका प्राइट के लिए नंबर्स के टामका नंबर्स के टामका रहे जिरो फाइंट इसका मतला है यह हो जाएगा तो मॉली कुल्स और आइट्रोजन के लिए पहला मांस मांस रिलिशन सिख यह हमारे पास कितना मांस है रिएक्टेंट का डाटा ही हमें कुछ भी बताया इसने नहीं था तो इसके टाइक्ट्रेंट जेखेंगें इसी तरह second tier देखा तो इस्की घॉटा में इतना data विलिए अब mass number relationship mass का number के सब रिलेशन सिख देर गया था कि how many estu molecule required to form 50 gram of natre ammoniak banana में 50 gram तो इत्यो कि वोल्या उत्य है कि गें घंट्यू कि? जो भॉलिवा उस लगेगे उसको कायON करते हैं तो तो फिर चॉत्य है क्योंकि फिर हो captive 한다 अब मास अफो भॉलिव जासी Maas लोलिव रहरा मत्बभ एक om sort जाए तो अधिया और उसरे का वॉली नियृ का था, तो मैं पूछ औहीं चाहितना लीटर ना इत्ना लीटर सिर्श्ट नविए नाश लगे का 50 ग्राम अपून्या बना रहे हैं, मास यहादा मैं यह घटा मैं यह चाहिए अधन एक फॉली बना भी को था मास का बॉली वाद म साथ हैं माझ के लिए तो कितने आदंडी की मश्यगें रेखलम नोच सालश्यग होगा का सका है यह और टीदेगए न स्टाइए फ़र ससका है अब लीटर वॉल्म का मांस के साथ रिलिसंसित निकाता है तो वॉल्म देखो वॉल्म महां है 32.4 लेखा जाए तो 22.4 लीटर इसका 2 गोल देखा है अब हो वॉल्म का मास के साथ रिलिसंसित दिकाँ यह इसकी वॉल्म सोल है 22.4 लीटर इसका में इसका Lakes को अगर इथना लीटर हम एंट दे लें तो इसना ग्राम अमोनिया बना सकते हैं इसकाम पर इफोर ग्राम आमोनिया से 22.4 लीटर इंट्यों गैस रिखुआइड इतनी गैस फिलेगी अगर हम इतने लिटर तो हम ग्राम बना लेके इसी तरह 1 ग्राम के लिए देखा जा तो एक ग्राम हमोनिया बनाने के लिए है कि लीटर और और आइंट्टू गए देती ग्राम हमें तो 50 ग्राम करने के लिए कि अगर फिप्टी ग्राम एनेस प्री बनाना है तो यह तो वन ग्राम का था इसी को फिप्टी से मटी प्लाइब कर देते हैं कि इतना है रोगो है हमारा अंसर है क्यों है क्यों है क्यों है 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 आराइब 32.94 लिटर और में इतना अंट इस एक बना ने जिन और इसका पाइब शीचा कि नंबर्स के टाम का नंबर्स के टाम का दाए 0.531 टेंट इसका अधला यह हो जाएगा कि टू मोली कुल सब्सक्राइब करना है कि हमारे पास कितना मां कि हमें बोल दिया कि हमें 50 ग्राइड्रोजन फॉर्म करना अभूनिया फॉर्म करना यह क्या रियक्टेंट का डाटा है हमें कुछ भी बता है इसने नहीं था तो इसके स्टाइब के वेट्री से लेखें है जंडर रिलेस्टेंशिप से तो हमें बद्ध इसके इतने ग्रांस इतना बनता है तो हमने इसको कैल्क्येट कि हमने खाया कि 41.7 ग्राम नाइड्रोजन ग्राइश अगर रहेगा तो हमें 50 ग्राम अमोनिया नहीं दे देर किया था कि हाओ इस्टो मोलिक्यू इंक्वाइड वाइट इसको के क्लेट करना था तो तो हमसब बनाना इसलिप मतलब एक कमाश दिया और वुसरे को बनाना तो मैं कुछ यतना लीटर नाइक्टर डियास लगेगा 50 ग्राम ऑप अमोनिया बनाना यह सब्सक्राइब करें तो अलग अलग प्रोड़क के साथ हम रिलेशंशिप नहीं का सकते हैं यह लग अलग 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 ओपलंप नकिने कहसी सब्सक्राइब का मांस की असका रोक्राइब रिंगे कैसा हैं कैल्कुलेट कर सकते हैं कि ठीक है ना नोट आपके कि अ खुछ कर देखे देखें लिखते रहे देखाएं